केरिला इस्टेट में MBBS BDS कोर्स में admission की counseling के लिए registration अभी से करना ज़रूरी होता है इसमें admission NEET score पर होता है इसमें KEM दवारा बाकी courses के लिए exam conduct करवाया जाता है मगर medical courses जैसे MBBS, BDS, Ayurveda, BBSC के लिए admission NEET score पर होता है इस स्टेट में MBBS के लिए government medical college में admission के लिए केरिला स्टेट के candidate ही eligible है मगर private medical college की 15% seat पर all India के candidate admission ले सकते हैं क्योंकि यह है एक open state है तो ऐसे candidate जो केरिला के अलावा other state के हैं और वो केरिला के private medical college में admission लेना चाते हैं तो अभी से registration कर दें केरिला स्टेट के permanent resident जो स्टेट कोटा से government medical college में admission लेना चाते हैं उनको भी अभी registration करना जरूरी है private medical college की fees की बात करें तो यह other state के लिए सबसे कम fees का स्टेट है हालांकि 2020 में यह 5-6 लाग के बीच में इसकी tuition fees थी मगर सभी medical college ने high court में proposed fees दी थी और high court ने कहा था कि यह student को proposed fees intimate की जाए तो यह student को intimate की गई थी मगर अभी तक के पहले वाड़ी जो 5-6 लाग तक के बीच में fees थी वही ली जा रही है तो यह सबसे कम fees वाला state है अभी काफी सारे student को यह doubt होगा कि अभी need 21 के application form ही नहीं भरे गए तो केरला state में MBBS state counseling 21 के registration क्यों start हो रहे हैं तो मैं आपको बता दूँ कि KEM द्वारा अन्य courses की exam के लिए registration अभी हो रहे हैं online application अभी fill किये जा रहे हैं और उनके साथ ही MBBS, BDS में counseling के लिए registration भी इसी के साथ करवाए जा रहे हैं इसलिए यह registration अभी करना जरूरी है अभी हम इसके schedule और prospects के बारे में बात करेंगे तो इसकी website है जहां पर आपने apply करना है वो है www.cwe.kerala.gov.in इस पर जैसे ही आप जाएंगे इस पर जैसे विजिट करेंगे तो आपको keam2021 का link मिलेगा उस पर आपने click करना है click करेंगे तो prospect से online application form का link candidate portal इस परकार के आपको option मिलेंगे तो पहले आप prospect पढ़के देख लें पूरा उसके बाद online application का किस तरह से apply करना है वो मैं आपको बाद में बताता हूँ एक बार पहले prospect में देख लेते हैं इसकी important date तो यह application form start हो गएते एक जून से और इसकी last date है 21st June 21st बज़े तक यानि की साम को पांस बज़े तक आपने यह apply कर देना है other state candidate और जो केरलाई state के candidate है MBBS BDS में admission लेना चाते हैं उनके लिए बस यहीं सिरफ registration करके ही छोड़ देना है उनको कोई किसी परकार का यह documents नहीं भेजना है बाकी जो exam है उनके लिए admit card download होंगे उनकी exam लगेंगी तो जो MBBS admission यानि medical course में admission लेना चाते हैं उनको सिरफ registration ही करना है फिलाल इसके बाद में हम देखते हैं कि इसमें जो courses हैं वो medical के लिए कौन-कौन से courses हैं तो इसमें medical के लिए MBBS है BDS है BMS है जो सिधा course है इसके बाद BHMS है और BUMS है एग्री कल्चर के भी इसमें courses हैं बाकी इसमें veterinary course भी है लेकिन जो other state के candidate हैं उनके लिए MBBS है इसमें वो private medical college में MBBS में admission ले सकते हैं सीट वगरा के बारे में counseling के time में inform कर दिया जाएगा MBBS, BDS, BHMS, BMS, BMS, BSMS का साड़े चार साल का course है और एक साल की internship है इसमें इसके बारे में हम बात करते हैं आगे इसमें जो other state candidate है वो non-carolite second यानि कि इसमें second category में आते हैं वो इसमें non-carolite category second NK2 में आते हैं वो इसके बाद में application form आपने fill करना है इसकी fees आपने deposit करनी है fees 1000 रुपीज है इसमें सेस्ट के लिए इसमें 750 रुपीज है इसके बाद में आपने image upload करनी है और certificate upload करना है जो certificate upload करना है जो other state के candidate हैं उनको nativity certificate की जगे आपको 10th की mark seat upload कर देनी है date of birth की जगे भी 10th की mark seat upload कर देनी है आपने इसके बाद में confirmation page का print out ले लेना है documents upload के लिए आपको 10th plus 2 की और 10th की mark seat की जरूत ही होगी photo signature upload करने ही करने है इसमें इसके examination के बारे में आपका कोई matter है नहीं क्योंकि इसमें need के थुरू ही admission होगा और इसके बाद में अब हम बात करते हैं इसमें application form fill कैसे करें तो इसमें application form fill करने के लिए आपको इसकी website पर जाना होगा जो cwe.kerala.goe.in है इसमें आगे kemonline2021oblick public slash लिखा है इस पर आपको visit करना है यहां पर आपको link मिलेगा registration का और candidate login का अगर आपने registration कर दिया है अभी तो आप candidate login direct कर सकते हैं अगर registration नहीं किया है आप new user है तो यहां पर registration पर आपको click करना है जैसे registration पर click करेंगे इसमें कुछ instructions वगरा दिये गए हैं application submission की जो last date है वो 21st June 21 है यह आपने ध्यान रखना है इसके बारे में इसके बाद में आपने जो certificate upload करने हैं वो 30 June तक कर सकते हैं इसमें नेटिवेटी certificate और date of birth का पुरूप आपको पहले ही upload करना है ओनलाइन application form के टाइम पर और वो आपको submit करना है 21st June 21 तक इसके बाद में जैसे ही आप registration पर click करेंगे इसके बाद में registration पर click करेंगे तो इस से ही proceed for registration पर click करेंगे नाम date of birth, mobile number, confirm mobile number, email ID वगरा डालके आपने आगे इसको submit कर देना है और submit करने के बाद उसका आपने print ले लेना है confirmation page का print ले लेना है तो इस परकार से आप Kerala state के लिए apply कर सकते हैं वहां के private college में admission लेना चाते हैं तो अलांकि इस साल की जो fees रहेगी वो अभी आगे inform की जाएगी कितने fees रहेगी वो counseling के time में ही inform की जाएगी लेकिन केरिला सबसे कम fees का state है इसके बाद में जो candidate जिनोंने अभी apply नहीं किया है हो सकता है बाद में मोका मिले या ना भी मिले वैसे पिसले दो सालों में दो दिन का ये समय देते हैं exam होने के बाद तो हो सकता है मिले या ना मिले आपको अभी ही इसमें apply कर देना है तो ये जानकारी थी केरिला स्टेट के registration के बारे में जो other state candidate केरिला स्टेट के private medical college में admission लेना चाते हैं उनके लिए registration अभी करना आवश्यक है इसके बारे में और कोई जो भी update मिलेगी मैं आपको inform कर दूँगा अगर आप भी केरिला के private medical college में admission लेना चाते हैं तो इसमें apply कर सकते हैं हो सकता है बाद में मुका मिले या ना मिले तो दोस्तों मिलेंगे नई update के साथ नई जानकारी के साथ में तब तक के लिए जैहिं